नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ट वर्णमाला के वर्णों को लेकर। इससे पहले हमने क और च वर्णमाला के जो वर्ण हैं उनको लेकर उनका उच्चारण कैसे होता है, अगर किसी को कोई कंफ्यूजन है तो उन Videos को देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे ट को लेकर। ट जो वर्णमाला है वो मूर्धन्य है, यानी कि वो हमारे शरीर के, हमारे मुंह के मूर्धन्य से उसका उच्चारण होता है। अब मूर्धन्य क्या होता है वो आपको एक बार मैं फिर बता देता हूँ। हमारी जीभ के ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, जिसको हम एक तरह से अगर हम छत मानकर चलें तो उसका जो बीच का हिस्सा है वो हुआ हमारा तालू। तो तालव्य जितने भी वर्ण होते हैं उनका उससे उच्चारण होता है। उससे थोड़ा सा अगला हिस्सा जो हमारे जो सामने ऊपर के जो दांत दिख रहे हैं, उस दांत से अगर हम पीछे की तरफ जाएं तो पीछे की तरफ जाने पर उन दांतों से थोड़ा सा पीछे वाला हिस्सा जो हमारा ऊपर का छत वाला हिस्सा है, तालू से आगे लेकिन दांतों, ये सामने वाले दांतों के पीछे वाला हिस्सा ऊपर की तरफ, ये हुआ मूर्धन्य। तो इस जगह के, इस अंग के इस्तेमाल से, जीभ और इस अंग के इस्तेमाल से हम इन इस वर्णमाला में जो मैं आपको बताने वाला हूं उनका उच्चारण होता है। कैसे होता है ताकि कोई कंफ्यूजन आपको ना रहे, वो मैं आपको आज बताने वाला हूं। आज की वर्णमाला है ट। इसमें जो वर्ण है वो आपको बता देता हूं, ट, ठ, ड, ढ, ण। ठीक है, शुरू के जो चार आपने सुने, ट, ठ, ड, ढ, ये तो है मूर्धन्य, और लास्ट वाला जो है ण, वो है नासिक्य। नासिक्य ना, नाक से उसका उच्चारण करते समय हमें मदद लेनी होती है। जितनी भी वर्णमाला की मैं बात कर रहा हूँ, उन सभी वर्णमाला में जो आखिर के पांचवें जो वर्ग है वो वो वर्ण जो है वो नासिक्य है। तो इसी तरह ट में भी ट, ठ, ड, ढ, ण, ये है ण नासिक्य। उससे पहले मूर्धन्य। अब देखिए मूर्धन्य में क्या होता है, जैसा मैंने आपको बताया, ट, ट का जो हम उच्चारण करते हैं, हम जीभ का जो अगला हिस्सा होता है उस जीभ के अगले हिस्से को हम मूर्धन्य वाला हिस्सा, जैसा मैंने आपको बताया, जो सामने आपको ऊपर वाले जो दांत दिख रहे हैं उसके पीछे वाले हिस्से से थोड़ा सा पीछे की तरफ अगर हम मसूड़ा अगर उसको हम आ, बोलें तो ज़्यादा ठीक रहेगा, वो हमारा हुआ मूर्धन्य। वहाँ से हम अगर जीभ को टच करते हैं, जीभ के अगले हिस्से को, तो होता है ट। देखिए ये जैसे मान लीजिए हमारी ये जीभ है, ये जीभ पीछे से जुड़ी हुई है, ये पिछला वाला हिस्सा है जो गले में जाता है, ये अगला फ्री हिस्सा है जो आपको सामने से दिखता है। इसमें हम टा की जो बात कर रहे हैं उसका उच्चारण यहाँ से होगा। ये ऊपर मूर्धन्य, ये दांत अगर हम यहाँ मानकर चले और ये तालू मानकर चले तो यहाँ पर इसको टच करना है ट, ठीक है, ट, ये टच होगा, ठीक है। अब इसी में हम अगर ह का उच्चारण जोड़ देते हैं तो ये होता है ठ। अंग्रेजी में भी आपने देखा होगा ट के लिए लिखा जाता है टी, लेकिन जब ठ लिखते हैं तो अंग्रेजी में उसके लिए लिखते हैं टी एच, यानी कि उसमें ह का उच्चारण भी है। तो ट बोलते वक्त हमें ह, ह ये उसमें मिक्स करना है, इसको मिलाना है, तो ये होगा ठ। उच्चारण वहीं से होगा मूर्धन्य, जैसा मैंने आपको बताया ट का, लेकिन इसमें ह और मिक्स होगा ताकि ये ठ बोला जाए, ठीक है, ट, ठ, ट, ठ, ठीक। अब इससे आगे जो है इसी वर्णमाला में अगला अक्षर है ड, ठीक है। ट, ड, ट, ड, ट, ड, इसमें थोड़ा सा फर्क है। ये भी मूर्धन्य से बोला जाएगा, जीभ का अगला इसमें इस्तेमाल होगा, लेकिन जब उच्चारण होता है आप देखिए इसको महसूस करेंगे, ट जब हम बोलते हैं तो गले का ये वाला हिस्सा इस्तेमाल होता है और ड में थोड़ा सा गले का निचला वाला इस्तेमाल होता है जब हम हवा छोड़ते हैं। ट, ड, ट, ड, ट, ठ, ड, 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 गले के निचले हिस्से में हम इस्तेमाल कर रहे हैं और साथ ही मूर्धन्य, ठीक है। फिर इसके बाद अगला जो अक्षर है वो है ढ। ढ ढक्कन वाला। इसमें जिस तरह से हमने ट और ठ में किया था, ट में हमने एच मिलाया वो ठ हुआ, इसी तरह हम ड यानी कि डी, ड में अगर हम एच मिलाएंगे डी एच, तो वो हुआ ढ, यानी कि ड में आपको ह, ह ये उच्चारण और मिलाना है। तो ड में हम ये ह मिलाएंगे तो ये होगा ढ, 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 ठीक है। अब बात करेंगे इस वर्णमाला के आखिरी अक्षर की, और वो है ण, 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 ण। इसमें देखिए आपको जीभ का ही इस्तेमाल करना है, जीभ, लेकिन इसमें मान लीजिए जीभ है, ये ऊपर तालू से टच होती हुई बाहर की तरफ थ्रो करती है, ण, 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 ठीक है। आपको जीभ को थोड़ा सा पीछे की तरफ, आ, मैं इसको इस तरह से दिखाता हूँ, ये जी जीभ है आपकी और ये पीछे से जुड़ी हुई है, ये जीभ का अगला हिस्सा है, ठीक है। ये और ये आगे से मुंह खुला हुआ है, इसमें होगा ये कि ये ण, ण इस तरह से, ठीक है, बोलते हुए बाहर खुलेगी। पहले रोल करा हल्का से इसको, ण, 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 ये ऊपर जो तालू वाला हिस्सा है, अगला मूर्धन्य हिस्सा है, तालू से आगे की तरफ दांतों से थोड़ा सा ऊपर यहाँ टच होगी, तो ये हुआ ण, ण, ठीक है। तो आज हमने बात की है ट वर्णमाला को लेकर। अगले वीडियो में हम बात करेंगे त वर्णमाला को लेकर, जो कि दंत्य श्रेणी में आता है, दंत्य वर्णमाला में। कैसे इसका उच्चारण होगा अगले हम वीडियो में बताएंगे। लेकिन आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। अगर फिर भी आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो आप तक उसकी जानकारी नोटिफिकेशन के ज़रिए पहुंच जाए। आप हमारे सारे सोशल प्लेटफॉर्म से भी हमसे जुड़ सकते हैं ताकि आप तक वो वीडियो पहुंच सकें। आप चाहें तो व्हाट्सएप से, टेलीग्राम से, Facebook से, Twitter से, यूट्यूब से और Instagram से, हर प्लेटफॉर्म पर हमसे जुड़ सकते हैं। प्लेटफॉर्म पर जुड़ने के लिए आप जो हमारे आईडी हैं वो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, उन्हें नोट कर लें ताकि आप जब भी जिस भी प्लेटफॉर्म पर हमसे जुड़ना चाहें जुड़ सकें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।